Sadak 2 का ट्रेलर आपको 90s की सड़क की याद कैसे दिला देगा? इस ट्रेलर को अब तक 2 मिलियन डिसलाइक क्यों मिल चुके हैं? क्या है इस फिल्म की खास बातें? इस बार महारानी का खतरनाक किरदार कौन निभाने वाला है? हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं BOLLYGRAD Studioz, मैं हूं सोनिका जयाल। sadak 2 का ट्रेलर रिलीज कर दिया गया है, इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन इससे पहले आपको बता दूं, संजू बाबा को लंग कैंसर डिटेक्ट किया गया है, जो कि एक बहुत बड़ी शॉकिंग न्यूज़ है। इससे बॉलीवुड में खलबली मच चुकी है। आपको बता दें, कल ही पता चला है इस बारे में और पहले sadak 2 का ट्रेलर कल रिलीज़ किया जाना था, लेकिन संजू बाबा की इस खबर के बाद sadak 2 का जो ट्रेलर रिलीज़ होने वाला था उसे डिले कर दिया गया। Sanjay Dutt की बात करें तो उन्हें लंग कैंसर डिटेक्ट किया गया है और संजू का कैंसर जो उनकी फैमिली में बैकग्राउंड रहा है, पहले उनकी माँ नरगिस को भी कैंसर हुआ था, उनकी जो पहली वाइफ थी रिचा, उन्हें भी कैंसर हुआ था और अब Sanjay Dutt को कैंसर हो चुका है। फिलहाल जो उनके करीबी हैं उन्होंने बताया है कि संजय बाबा की जो ये कैंसर की स्टेज है फिलहाल इस स्टेज पर है जो ठीक हो सकती है और जल्द ही वो यूके के लिए अपनी उड़ान भरेंगे। वहीं आपको बता दें, sadak 2 का जो ट्रेलर रिलीज़ हुआ है, अगर आपने देखा नहीं है तो आप ज़रूर देखिएगा। और ट्रेलर जब शुरू होता है उससे ही हमें सड़क की याद आ जाती है, जिस तरह से वो पुरानी यादें ताज़ा होती हैं आप पूरा महसूस कर सकते हैं। अगर आपने नाइन्टीज़ में सड़क देखी है तो आपको वही यादें ताज़ा हो जाएंगी। आपको बता दें, वही रवि की पुरानी टैक्सी, Pooja Bhatt के हाथ में पिंजरा, ये सब दिखाया गया है। और सड़क एक कल्ट क्लासिक फिल्म रही है, पब्लिक हर हफ्ते सड़क देखने जाया करती थी। दोस्तों, कहानी ये है कि अगर आप किसी से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और उसके लिए पूरी दुनिया से लड़ जाते हैं और वो इस दुनिया से चला जाए तो उस व्यक्ति का क्या हालत होती होगी, वो कैसे जीता होगा। बस यही sadak 2 की कहानी है। जैसे कि सड़क में आप जानते हैं कि रवि जो Sanjay Dutt का किरदार है, Sanjay Dutt को Pooja Bhatt हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चली गई है और अब रवि की ज़िंदगी वीरान हो चुकी है। बस इसी कश्मकश में वो जी रहे हैं कि वो कैसे अब अपनी लाइफ में आगे बढ़ेंगे और कैसे जिएंगे। वहीं आपको याद हो, इसमें एक बहुत ख़तरनाक किरदार किया था सदाशिव अमरापुरकर जी ने, जिन्होंने, जिनका किरदार था महारानी का किरदार, और जब वो पर्दे पर आता था सबके जो है रोंगटे खड़े हो जाते थे। तो सवाल ये था कि आखिर सदाशिव का ये रोल कौन निभाएंगे, तो एक बहुत ही बेहतरीन एक्टर को इसके लिए चुना गया है, Makarand Deshpande. मराठी फिल्मों में किसी को काम करना है और थिएटर अगर ग्रुप ज्वाइन करना है तो मकरंद या फिर नसीरुद्दीन शाह जैसे एक्टर्स के थिएटर ग्रुप को ज्वाइन किया जाता है। तो इनकी अलग धाक है और ये महारानी का किरदार बहुत अच्छे से निभाएंगे। जैसे कि ट्रेलर में भी ये देखा जा चुका है, इनके हाथ में डंडा और किस तरह से इनके कपड़े निकाले जा रहे हैं, ये सब बहुत ज़्यादा डेंजरस लग रहा है। लेकिन फिल्म की जो यूएसपी होने वाली है और साथ ही फिल्म का जो मेन पावर पॉइंट है वो है संजू बाबा, क्योंकि पूरी कहानी Sanjay Dutt के ही इर्द गिर्द घूम रही है। उनके जो डायलॉग डिलीवरी है वो भी बहुत कमाल की है। साथ ही Alia Bhatt और Aditya Roy Kapur की जो केमिस्ट्री है वो भी फिल्म में बहुत अच्छी नजर आ रही है।
और Mahesh Bhatt ने हमेशा की तरह बहुत अच्छा डायरेक्शन किया है। संजू बाबा ने कहा था कि अगर Mahesh Bhatt ही इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे तब जाकर इस सीक्वल में मैं काम करूंगा, तो ऐसा ही हुआ। Mahesh Bhatt ने बहुत ही बेहतरीन से इसे डायरेक्ट किया है, लोकेशन बहुत अच्छी है। साथ ही म्यूज़िक की बात करें तो जीत गांगुली और Ankit Tiwari, इन सब लोगों का जो म्यूज़िक होने वाला है कमाल का होने वाला है। एक ही गाना इस वक्त सुनाई दे रहा है और इश्क कमाल गाना वाकई बेहद कमाल का है अपने नाम की ही तरह। दोस्तों फिल्म की बात करें तो फिल्म में रवि बूढ़ा हो चुका है और Pooja Bhatt की यादों में खोया रहता है, पागल सा हो गया है। उनकी टैक्सी है और इस टैक्सी एजेंसी में Alia Bhatt आ जाती है और वो अपने बॉयफ्रेंड Aditya Roy Kapur से मिलना चाहती हैं। तो इसी में Sanjay Dutt ना चाहते हुए भी Alia Bhatt की ट्रिप ले लेते हैं और उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाने का काम करते हैं। और उसके बाद Alia Bhatt की मुलाकात होती है एक फेक गुरु से। अब क्या इसके पीछे कहानी है, क्यों वो फेक गुरु जो है वो Alia Bhatt के पीछे गुंडे छोड़ देता है, साथ ही ब्लैक मैजिक क्या कुछ है, ये तो आ, फिल्म देखकर ही पता चलेगा। इसके अलावा आपको बताते हैं Gulshan Grover इसमें नज़र आने वाले हैं जिनका हाथ कटा हुआ है और बहुत ही उम्दा कलाकार इसके अलावा नज़र आने वाले हैं Akshay Anand, Priyanka Bose. बहुत अच्छी ये फिल्म होने वाली है क्योंकि जो इसके किरदार हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे होने वाले हैं। साथ ही आपको बता दें फिल्म के डायलॉग्स कमाल के हैं, जैसे कि Alia Bhatt कहती है कि मैं कौन हूँ, एक पैसेंजर ही तो हूँ। तो इसमें Sanjay Dutt उन्हें कहते हैं कि तुझ में अगर एक भी खरोच आ गई तो मैं ऊपर वालों वाले को क्या जवाब दूंगा। तो Sanjay Dutt के जो फिल्म में डायलॉग्स होने वाले हैं वो बहुत ज़्यादा स्टनिंग होने वाले हैं। वहीं ये जर्नी जो है Sanjay Dutt जैसे Alia Bhatt को उनकी जर्नी तक पहुंचाते हैं और गुंडों से लड़ते हैं, बस यही पूरी कहानी होने वाली है। और ये फिल्म रिलीज़ होने वाली है 28 अगस्त को। आपको बता दें Disney Plus Hotstar पर ये रिलीज़ होगी। और साथ ही आपको बता दें कि 8 घंटे में इसके ट्रेलर को 4 मिलियन व्यूज़ मिल चुके हैं, लेकिन हैरानी की बात यह है कि 2 मिलियन इसे डिसलाइक मिल चुके हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं सुशांत केस के बाद जो भी फिल्मों में नेपो किड्स नज़र आ रहे हैं, लोग उन्हें बहुत बुरी तरह से ट्रोल कर रहे हैं और इस फिल्म के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है और इस फिल्म के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है, इसी वजह से लोग इसे डिसलाइक ज़्यादा कर रहे हैं। लेकिन यकीन मानिए फिल्म की कहानी बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। आप सब भी ये फिल्म देखिए। आपको ट्रेलर कैसा लगा हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इसी तरह के दूसरे वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल BOLLYGRAD Studioz को।